Hello students, welcome again to the Swami Vivekanand Institute. हम जो है आजकल जो क्लासेस चल रही हैं वो ज़्यादातर ऑर्गेनिक के टॉपिक से हम कवर कर रहे हैं और उसमें भी ज़्यादा ज़्यादातर क्या कर रहे हैं कि जो ऑर्गेनिक रिएक्शंस हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं विद मैकेनिज्म। क्योंकि ऑर्गेनिक ज़्यादातर क्या होता है कि रिएक्शन तो आपको बता देते हैं कि ये रिएक्शन में ये रिएक्टेंट है और ये इसके अंदर बेस है, ये एसिड डलेगा, ये होगा, बट मैकेनिज्म जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट होता है किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन का और उसको अच्छे से समझना, उसको डिटेल में डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वन बाय वन हम एक एक रिएक्शन डिस्कस करेंगे विद मैकेनिज्म। छोटी छोटी वीडियोस होंगी क्योंकि ऑर्गेनिक एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आप बहुत सारा मैटर जो है एक साथ कंज्यूम नहीं कर सकते, मल्टीपल रिएक्शंस को एक साथ नहीं पढ़ सकते क्योंकि वो आपस में इंटरमिक्स हो जाएंगी। तो एक रिएक्शन को अच्छे से पढ़ना है एक बार में और उसी के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं ताकि वो रिएक्शन की मैकेनिज्म, उसके में जो प्रोडक्ट बनेगा उसका हर एक पॉइंट आपको अच्छे से दिमाग में सेव हो जाए कि किस मैकेनिज्म के थ्रू होगी, कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बोएनायन बनेगा, कार्बीन्स बनेगी, नाइट्रीन बनेगी या फ्री रेडिकल बनेगा, इंटरमीडिएट क्या होगा, रिएक्टेंट क्या होगा और रिएक्टेंट में भी मैकेनिज्म जो है एस एन वन होगी, एस एन टू होगी, ठीक है, कौन से रिएक्टेंट्स की रिएक्टिविटी का क्या ऑर्डर होगा। बहुत सारे फैक्ट्स होते हैं, सिर्फ यही नहीं होता कि आप दो रिएक्टेंट को मिक्स करो, रिएक्शन हो गई और मैकेनिज्म आपने देख ली कि ये हो रही है। उस रिएक्शन के ऊपर किस चीज़ का क्या इम्पैक्ट होता है, सॉल्वेंट का क्या इम्पैक्ट होता है, टेम्परेचर का क्या इम्पैक्ट होता है, हर तरीके से एक टॉपिक को एक बार में इस तरीके से पढ़ो कि दोबारा उसको पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, दोबारा सिर्फ हल्का सा रिवाइज करना पड़े जब भी आपका एग्जाम हो। तो हर एक पॉइंट कवर करना होता है क्योंकि पता नहीं क्वेश्चन कहाँ से पूछ लिया जाए। जितना कंपटीशन बढ़ता जा रहा है हर एक एग्जाम के लिए, उतना ही क्या है कि क्वेश्चंस का लेवल भी बहुत ज़्यादा हाई होता जा रहा है क्योंकि जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं अब उसी टॉपिक में से कुछ नया निकालना है। तो साइंस के अंदर ये चीज़ है कि बहुत अनलिमिटेड चीज़ें हैं पूछने के लिए, अनलिमिटेड क्वेश्चंस हैं। तो उसी तरीके से आपको एक टॉपिक को हर एस्पेक्ट से कवर करना होता है, स्पेशली इन ऑर्गेनिक, क्योंकि ऑर्गेनिक में हल्की सी भी कंडीशंस चेंज होगी रिएक्शन में तो प्रोडक्ट चेंज हो जाएगा, ठीक है, या तो स्टीरियो केमिस्ट्री चेंज हो जाएगी या फिर एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स बनेंगे। तो थोड़ी सी कंडीशंस चेंज होने के बाद ही आपका रिएक्शन जो है चेंज हो जाती है। तो इसलिए हर एक फैक्टर को डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की रिएक्शन जो है वो है आपकी reimer tiemann reaction, ठीक है, reimer tiemann reaction. इससे पहले हमने कार्बिल एमीन रिएक्शन डिस्कस की थी। वो रिएक्शन जो थी कार्बिल एमीन, उसमें carbene as a intermediate form होता है। इस वाली रिएक्शन में भी carbene as a intermediate form होता है। क्योंकि हमने पहले कार्बीन को डिस्कस किया था तो जरूरी है कि उससे रिलेटेड रिएक्शंस को भी साथ ही डिस्कस कर लिया जाए। जिन जिन रिएक्शंस में carbene as a intermediate generate होता है, उनमें से दो मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट रिएक्शन है कार्बिल एमीन रिएक्शन और reimer tiemann reaction. Carbyl amine हम डिस्कस कर चुके हैं। आज का टॉपिक है reimer tiemann reaction. ओके, इस रिएक्शन में क्या होता है बेसिकली, <clears throat> इस रिएक्शन से जो क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे गए हैं वो क्योंकि इसमें फिक्स होता है कि फिनोल यूज होता है और क्लोरोफॉर्म यूज होती है, फिनोल, क्लोरोफॉर्म और बेस यूज होता है। तो यहाँ पे आप रिएक्टेंट तो चेंज नहीं कर सकते क्योंकि एक पर्टिकुलर कंपाउंड यूज हो रहा है, ऐसा ही नहीं कि अल्कोहल्स यूज हो रहे हैं, फिनोल यूज हो रहा है। तो ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें इंटरमीडिएट से पूछे जाएंगे कि इंटरमीडिएट क्या बनता है। कार्बिन के अलावा भी कुछ इंटरमीडिएट एक है जिससे पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो हम मैकेनिज्म के टाइम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इससे प्रोडक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अलग अलग सब्स्टिट्यूट आपको दे दिए जाएंगे फिनोल के और तब पूछा जाएगा। तो ये चीज इसमें ध्यान देने वाली है। रिएक्शन क्या है बेसिकली, फिनोल जो है रिएक्ट करता है किसके साथ, क्लोरोफॉर्म के साथ, in the presence of a strong base NaOH या KOH कोई भी हो जाएगा, और यहाँ पे आपका बनेगा ऑर्थो कंपाउंड, ठीक है, जिसको हम सैलिसल्डिहाइड कहते हैं। फिनोल के ऑर्थो पोजीशन पे CHO ग्रुप अटैच हो जाता है और यहाँ से वाटर निकलता है साइड प्रोडक्ट, और KCl के थ्री मॉलिक्यूल्स, तीन मॉलिक्यूल बेस के यूज होते हैं और तीन ही KCl के मॉलिक्यूल यहाँ पे बनते हैं। तो ये है हमारी overall reaction, Reimer Tiemann reaction. Basically reaction of phenol with chloroform in the presence of a strong base such as KOH और NaOH, और प्रोडक्ट आपका जो बनेगा वो सैलिसल्डिहाइड बनेगा। ऑर्थो पोजीशन पे हमेशा CHO ग्रुप जाएगा फिनोल के, क्योंकि जो फिनोल के अंदर फंक्शनल ग्रुप है OH, वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, तो या तो आने वाला ग्रुप ऑर्थो पे जाएगा या पैरा पे जाएगा। इस पर्टिकुलर रिएक्शन के केस में जो आने वाला ग्रुप है वो जाएगा ऑर्थो पोजीशन पे। अब हम देखेंगे इसकी मैकेनिज्म <clears throat> कि मैकेनिज्म क्या होती है। मैकेनिज्म मैकेनिज्म को हमेशा अलग-अलग स्टेप्स में तोड़ के समझना चाहिए। एक पर्टिकुलर एक साथ समझोगे तो इतनी बड़ी चीज को आप याद नहीं रख पाओगे। छोटे-छोटे स्टेप्स में उसको तोड़ दिया जाता है कि पहले स्टेप में क्या होगा, दूसरे में क्या होगा। तो सबसे पहला स्टेप इसका सेम है, बिल्कुल वैसा जैसा कि कार्बिल एमीन रिएक्शन में था। Step one is the formation of carbene, formation of carbene intermediate.
By the reaction of, by the reaction of या reaction between chloroform and phenol. Phenol और, अ, अ, क्लोरोफॉर्म की जो है आपको, एक मिनट, बेस की और क्लोरोफॉर्म की जो है, फिनोल नहीं सॉरी, बेस की और क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन करानी है सबसे पहले, क्लोरोफॉर्म एंड बेस की रिएक्शन, ठीक है, क्योंकि तीनों चीजें एक साथ रिएक्शन मिक्सचर में प्रेजेंट होगी, बेस भी प्रेजेंट होगा, क्लोरोफॉर्म भी प्रेजेंट होगी और फिनॉल भी प्रेजेंट होगा। तो बेस क्या करेगा, सबसे पहले प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा। कहाँ से करेगा, फिनॉल से भी करेगा और इससे भी करेगा, क्लोरोफॉर्म से। तो पहले हम क्लोरोफॉर्म का केस देखते हैं। सेम पहला स्टेप बिल्कुल कार्बिल एमीन, अ, रिएक्शन जैसा है। ये हमने क्लोरोफॉर्म को लिखा, ये वाला प्रोटॉन होता है एसिडिक प्रोटॉन, क्योंकि इसके ऊपर होगा डेल पॉजिटिव, इधर है डेल नेगेटिव। तो बेस यहाँ पे आएगा, कोई भी है हाइड्रोक्साइड आयन, ये यहाँ से गया और इसके ऊपर माइनस। पहले फॉर्मेशन होगा किसका, कार्ब एनायन का, सी सी एल थ्री और इसके ऊपर माइनस चार्ज, ठीक है। पहले बनेगा कार्ब एनायन, इसको हम कहेंगे कार्ब एनायन। इसके बाद कार्ब एनायन में होगा अल्फा एलिमिनेशन। आपने बीटा एलिमिनेशन पढ़ा होगा, ज्यादातर बीटा एलिमिनेशन होता है कि जब एक पर्टिकुलर कंपाउंड की बात कर रहे हैं उसके साइड वाला जो एटम होता है वो बीटा होता है, बट अल्फा एलिमिनेशन होता है सेम, अ, एटम से। जैसे ये कार्बन है, इसके साइड वाले कि, किसी एटम से अगर कोई, अ, प्रोटॉन निकलेगा तो beta elimination, but same carbon से अगर कोई ग्रुप लीव कर रहा है तो अल्फा एलिमिनेशन। तो यहाँ से सी एल माइनस लीव कर जाएगा और यहाँ पे बनेगा सी सी एल टू, ठीक है। इसके ऊपर ऐसे दो बिंदु, मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स, लोन पेयर नहीं बोलना है, अनबॉन्डेड या नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स, इसको हम कहेंगे डाइक्लोरोकार्बीन। क्लोरोफॉर्म जहां भी आ जाए और बेस आ जाए वहां फॉर्मेशन कार्बीन का ही होगा, ये याद रखना है। अब होगा सेकंड स्टेप, ठीक है। सेकंड स्टेप में क्या होगा, स्टेप सेकंड, सबसे पहले जो फिनोल है, ये है आपका कंपाउंड फिनोल, अभी क्या है, रिएक्शन मिक्सचर में बेस अभी भी प्रेजेंट है क्योंकि बेस के हमने कितने थ्री मॉलिक्यूल्स लिए हैं। और यहाँ पे, अ, फिनोल है, फिनोल कैसा होता है, एसिडिक नेचर होता है फिनोल का। ये हाइड्रोजन जो है फिनोल की वो एसिडिक होती है और इजीली निकल जाती है। रीजन क्या है, रीजन यहाँ पे भी रेजोनेंस है। एसिडिटी अगर कहीं पे भी आपको चेक करनी है कि कौन एसिडिक होगा कौन नहीं होगा, कौन सा प्रोटॉन निकल सकता है, तो सीधा सीधा ये चेक कीजिए कि उसका जो कॉन्जुगेट बेस बना है वो कितना स्टेबल है। फिनोल्स जो होते हैं वो अल्कोहल से ज़्यादा एसिडिक होते हैं। रीज़न है इसका, रीज़न यहीं पे समझ लेते हैं। रीज़न इसका है क्योंकि फिनोल के अंदर जो बेंजीन रिंग होती है, देखिए यहाँ पे बेस आया ओ एच माइनस, ये प्रोटॉन यहाँ से गया और इसका इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर, तो ये बना कॉन्जुगेट बेस। इस वाले फिनोल का कॉन्जुगेट बेस ये होता है और ये हाईली स्टेबल होता है। वाई? क्योंकि इसकी आप बहुत सारी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो। बना बना के देखते हैं, ये यहाँ गया, ये यहाँ जाएगा, तो पहली स्ट्रक्चर पहली ये हुई। दूसरे स्ट्रक्चर में यहाँ डबल बॉन्ड ओ माइनस, यहाँ पे एक बॉन्ड यहाँ, एक यहाँ, ये हुई second structure. Double headed arrow से इनको दिखाते हैं क्योंकि ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होती है। सिंगल हेडेड एरो तब बन, लगता है जब कुछ नया बना हो, और डबल हेडेड जब दोनों चीजें एक जैसी हो और इंटर कन्वर्टेबल हो। तो ये दोनों एक ही कंपाउंड है, बस इसमें बॉन्ड अलग अलग है। अब क्या होगा, ये वाला माइनस यहाँ पे शिफ्ट कर दो और ये चार्ज यहाँ पे, तो एक और बना सकते हैं ऐसे ही, यहाँ पे माइनस डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, एक ये बना, ये हुई थर्ड स्ट्रक्चर। इसके बाद सेम ऐसे ही एक और बना सकते हैं, चार्ज को डीलोकलाइज करो यहाँ पे और माइनस चार्ज यहाँ पे, माइनस। अब अगर एक और स्ट्रक्चर हम बनाएंगे अगले स्टेप में, इस चार्ज को यहाँ ले जाए तो ये माइनस चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर हमें पहले वाली स्ट्रक्चर ही मिल जाएगी। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते टाइम आपने बनाते जाना है जब तक जब तक पहले वाली ना मिल जाए। तो अगर इसके बाद बनाएंगे तो पहले वाली मिल जाएगी। तो चार स्ट्रक्चर इसमें बनी, जिसमें से एक में ऑक्सीजन के ऊपर माइनस चार्ज है और तीन में कार्बन के ऊपर है, मतलब चार्ज डीलोकलाइज कर रहा है। जितना ज्यादा चार्ज का डीलोकलाइजेशन होगा उतना ज्यादा ये आपका कॉन्जुगेट बेस जो है उतना ही ज्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा। तो जितना ज्यादा कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होता है उतना ही एसिडिक जो है आपका कंपाउंड होता है। तो that is why phenol is more acidic than alcohols. ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि यहाँ तक हमारा काम था, ये हमने अलग बना के देखी है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स।
इनका कोई रोल नहीं है, हमारा मेन हमको इससे देखना है। ये वाला जो कॉन्जुगेट बेस बना है इसको लेके चलते हैं रिएक्शन में। ठीक है, फिनोल से बेस ने क्या किया, फिनोल से प्रोटॉन निकाल लिया, फिनोल का कॉन्जुगेट बेस बना। फिनोल का जो कॉन्जुगेट बेस बना ये एक्ट करेगा एज अ न्यूक्लियोफाइल या फिर इलेक्ट्रॉन डोनर। और रिएक्शन कब होती है, एक इलेक्ट्रॉन डोनर हो और दूसरा एक्सेप्टर हो। इलेक्ट्रॉन डोनर ये है, एक्सेप्टर कौन है, कार्बीन, हमने पहले भी पढ़ा है। कार्बीन के पास क्या इलेक्ट्रॉन की कमी है, क्योंकि छह इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट में, आठ होने चाहिए, और एक वैकेंट ऑर्बिटल भी है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने के लिए। तो मैं कार्बीन को यहाँ पे ऐसे लिख सकती हूँ सी सी एल टू, एक ये इसके पास पेयर नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन का और एक खाली ऑर्बिटल। इस तरीके से हमेशा आप कार्बीन को, जब भी कार्बीन बनाए इस तरीके से बनाए ताकि ध्यान रहे कि ये इलेक्ट्रोफाइल बिहेव करता है एज अ इलेक्ट्रोफाइल या इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन डोनर दूसरा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, इसी तरीके से ऑर्गेनिक में रिएक्शंस होती है। तो ये क्या करेगा, लेकिन यहाँ पे याद रखना है चार्ज ऑक्सीजन के ऊपर है इस कॉन्जुगेट बेस में, बट ये ऑक्सीजन की तरफ से अटैक नहीं करेगा, ये करेगा कार्बन की तरफ से। ये बॉन्ड यहाँ जाएगा और ये जाएगा यहाँ, डबल बॉन्ड आएगा यहाँ पे, यहाँ आ जाएगा सी सी एल सी एल, और इसके ऊपर एक इलेक्ट्रॉन पेयर अभी भी है और यहाँ पे हाइड्रोजन। ठीक है, ये हुआ। अब रिंग के एक बॉन्ड टूट गया, पाई बॉन्ड, मतलब रिंग की एरोमेटिसिटी क्या हो गई है, डिस्टर्ब हो गई है। जब भी आप इस तरीके की मैकेनिज्म करते हो रिंग की एरोमेटिसिटी डिस्टर्ब होती है, तो जैसे ही ये अटैक होगा उसके तुरंत बाद सबसे पहले रिंग को वापस एरोमेटिसिटी जनरेट करनी है। और वो कैसे जनरेट करेंगे <clears throat> देखिए, उसको जनरेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सी कार्बन के ऊपर माइनस चार्ज है या एक इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये जाएगा यहाँ, मतलब ये हाइड्रोजन को ले एक्सेप्ट कर लेगा यहाँ से अपना इलेक्ट्रॉन पेयर देके, तो ये वाले बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ, ओके, और ये वापस इसके ऊपर माइनस चार्ज। अब ये बना ऐसे ओ माइनस, यहाँ पे क्या बचा, सी, सी एल, सी एल और एच। ओके, तो ये इस वाले इंटरमीडिएट से रिलेटेड क्वेश्चंस काफी पूछे जाते हैं कि इंटरमीडिएट जो है इसके अंदर क्या बनेगा। ऑप्शन में आपको कार्बीन ना देके ये दिया जाता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना है और उसको ऐसे लिख के देंगे C H C L two इसको लिख के देते हैं। अब इससे अगले स्टेप में हम देखेंगे, इससे अगले स्टेप में क्या होगा। अब आपके पास बेस है, बेस यानी कि O H minus, O H minus इसके ऊपर अटैक करेगा और यहाँ से सी एल माइनस बाहर। तो अब ये बनेगा ऐसे C C L O H और यहाँ पे H। ओके, ये है आपका O minus. तो जो O minus है वो क्या करेगा, वो यहाँ से प्रोटॉन लेगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ और ये Cl दूसरा भी बाहर, दोनों के दोनों Cl जो है एलिमिनेट हो जाएंगे और फाइनल प्रोडक्ट आपका ये बना OH, फिनॉल वापस से बन गया और यहाँ पे C डबल बॉन्ड O और इसके साथ H। और ये कौन सा ग्रुप होता है, CHO ग्रुप होता है, एल्डिहाइड ग्रुप। ये हुआ फाइनल प्रोडक्ट। ऑर्थो पोजीशन पे आ गया CHO ग्रुप, ठीक है। तो सैलिसल्डिहाइड इसके अंदर प्रोडक्ट बनेगा, ये आपको ध्यान रखना है। ये ऑप्शंस में इस तरीके से लिखा मिलेगा आपको कि इंटरमीडिएट क्या बनता है reimer tiemann reaction में, O नेगेटिव और यहाँ C H C L two, ठीक है। कहीं पे सी सी एल थ्री दिया होगा ऑप्शन में, कहीं पे आ, क्या दिया होगा, C H two C L दिया होगा। तो सी एच सी एल टू बनता है कार्बन के साथ, कार्बन बेंजीन रिंग के साथ अटैच है, कार्बन के साथ इसके अलावा एक हाइड्रोजन है और दो क्लोरीन्स है। दोनों क्लोरीन्स निकलेंगी। पहली क्लोरीन कैसे निकली, पहली क्लोरीन निकली जब यहाँ पे <clears throat> OH माइनस ने अटैक किया तो पहला क्लोरीन जो है एज अ क्लोराइड निकल गया। फिर दूसरा जब निकलेगा, जब ये ऑक्सीजन जो है यहाँ से हाइड्रोजन ले लेगा, तो ये ऑक्सीजन का बॉन्ड यहाँ गया तो दूसरा क्लोरीन क्लोराइड आयन यहाँ से निकलेगा। तो यहाँ से दोनों Cl निकलने के बाद आपका फाइनल प्रोडक्ट बनता है सैलिसल्डिहाइड। बहुत छोटी सी रिएक्शन थी, बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म। पहला स्टेप बिल्कुल कार्बिल अमीन जैसा। तो आप दोनों को रिएक्शन को एक साथ याद रख सकते हैं, कार्बिल अमीन को, reimer tiemann को, दोनों के अंदर कार्बीन इंटरमीडिएट बनता है। दोनों का पहला स्टेप होता है क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन बेस के साथ और कार्बीन का जनरेशन, और सेकंड स्टेप जो इसकी आगे की मैकेनिज्म है वो भी थोड़ी बहुत सिमिलर है, तो दोनों को एक साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब देखते हैं इसका क्वेश्चन।
क्वेश्चन है which represent Reimer Tiemann reaction. Options आपको दिए हुए हैं और इसमें से बताना है कि कौन सी reimer tiemann reaction को रिप्रेजेंट करती है। अब देखिए यहाँ पे फिनॉल है, फिनॉल है, एल्डिहाइड और ये, तो ये तो कैंसिल, क्योंकि रिएक्टेंट आपका फिनॉल फिक्स है, रिएक्टेंट तो फिक्स है इसके अंदर, याद रखना है कि फिनॉल ही होगा। अब फिनॉल में आगे क्या बना, यहाँ पे एल्डिहाइड लगा ग्रुप, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक, तो ये कैंसिल। वैसे भी आप रिएजेंट से देख सकते हो, इसके अंदर रिएजेंट क्या है, क्लोरोफॉर्म है और बेस है, इसके अंदर बेस और कार्बन डाइऑक्साइड है, तो रिएजेंट हमारा क्लोरोफॉर्म और बेस होता है, तो पहला आंसर आपका होता है। तो इस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करना है कि रिएक्टेंट क्या है, रिएजेंट क्या है और प्रोडक्ट क्या है। एरो के ऊपर जो लिखे होते हैं वो होते हैं रिएजेंट्स, ये वाला आपका रिएक्टेंट और ये product. Next question, in Reimer Tiemann reaction, ये वाली रिएक्शन आपको दी हुई है और पूछा है कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। अब ये तो लाइन इसमें देखने की भी जरूरत नहीं, मैंने बताया था कि इसके अंदर ऑर्थोसैलिसिल्डिहाइड बनता है, पर यहाँ से भी आप देख सकते हो, यहाँ पे भी क्या बना है, यहाँ तक इन्होंने बना दिया है। आगे क्या होगा, हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, हाइड्रोलाइसिस होने के बाद यहाँ OH आएगा, CHO, तो ये बनेगा आपका ऑर्थोसैलिसिल्डिहाइड। तो ये हमारा आज का टॉपिक था reimer tiemann reactions. I hope कि ये टॉपिक आपको समझ आया होगा, इसकी मैकेनिज्म आपने अच्छे से समझी होगी। इसके दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करते ही आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगी और इससे सारे क्वेश्चन आप कर पाएंगे। Thank you so much for watching us. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में।